Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel, changing the way of thinking. Today we are discussing about agriculture current affairs which are most useful for upcoming agricultural competitive exams. Friends, आज हम बात करेंगे 1 दिसंबर 2020 के इम्पोर्टेंट agriculture current affairs जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन, अगर आपने अभी तक हमको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो नहीं किया है तो कर सकते हैं। वहाँ पर आपको latest agriculture current affair dose, PDF notes और इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिंक अवेलेबल होते रहते हैं। आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं most important agriculture current affair, लेकिन उससे पहले Unacademy आपके लिए लेकर आया है speed and accuracy booster test series for SBI PO prelims analysis session के साथ बिल्कुल फ्री। इस टेस्ट सीरीज में होगा subject wise reasoning, quantitative aptitude and English के टेस्ट जो आपको आपकी SBI PO prelims examination की प्रैक्टिस और प्रिपरेशन में हेल्प करेंगे। प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए और ट्रैक करने के लिए इस टेस्ट में होंगे फ्री एनालिसिस सेशन जो आपकी तैयारी को पक्का करने में हेल्प करेंगे। तो मिस मत कीजिए इस अपॉर्चुनिटी को और जल्दी से एनरोल करें इस टेस्ट सीरीज में जो स्टार्ट हो चुकी है 1 दिसंबर, मतलब आज से। इस टेस्ट सीरीज में एनरोल करने के लिए डाउनलोड करें Unacademy का ऐप और एनरोल पर क्लिक करें। अगर आप फर्स्ट टाइम Unacademy पर आ रहे हैं तो यूज़ करें मेरा अनलॉक कोड जो कि है S A U R A B H Saurabh one zero, ठीक है, सौरभ वन जीरो कोड आपको डालना है और एनरोल करें टेस्ट में फॉर फ्री और एक्सपीरियंस करें Unacademy प्लेटफॉर्म को। यही नहीं, अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे तो इस कोड से आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा जो ऑलरेडी अप्लाइड होगा। अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं करा है तो जल्दी डाउनलोड करें Unacademy ऐप, एनरोल करें और न्यू यूजर्स कोड यूज करना मत भूलिएगा। तो आज बात करेंगे most important agriculture current affair, उसके साथ साथ एग्रीकल्चर स्टैटिस्टिक्स की भी बात करेंगे, जहां पर हम आज वीट का यहां पर लेकर आए। यहां पर देखेंगे कि टॉप 5 इंडियाज एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन कौन-कौन से हैं। 2019 का रिसेंट डेटा है जो कि एपीडा, ठीक है, एपीडा से लिया गया है, जो कि आपका ऑथेंटिकेट डेटा है, तो जानेंगे। तो यहाँ पर पहली current अफेयर है, agriculture minister Narendra Singh Tomar has invited leaders of farmer union for talk on today instead of December 3।
तो जैसा कि आपको पता है, पिछले वीडियो में आपको बताया गया था कि 3 दिसंबर को मीटिंग शेड्यूल हुई थी फार्मर यूनियन लीडर्स की और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, लेकिन उस मीटिंग को किसानों का विरोध जो प्रदर्शन है वो और उग्र होता जा रहा था, उसको देखते हुए आज के दिन ये मीटिंग की गई है। तो जानेंगे इस मीटिंग में क्या हुआ है, क्या निष्कर्ष निकला है, मतलब क्या डिस्कशन हुआ और क्या रिजल्ट यहाँ पे इस मीटिंग के बाद हुआ है, सारी इन्फॉर्मेशन लेंगे आने वाली स्लाइड में। ये जो टॉपिक है फार्म बिल का बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है, अगर एग्रीकल्चर करंट अफेयर से क्वेश्चन आते हैं तो कृषि बिल से कंफर्म क्वेश्चन आएंगे, इसीलिए आपको डिटेल में कृषि बिल के बारे में पढ़ना है, जो कि मैं आपको कंटिन्यू बता रहा हूँ कृषि बिल के बारे में। इसके बारे में चर्चा करेंगे आने वाली स्लाइड में। और जो सेकंड करंट अफेयर तो नहीं बोलेंगे इसको, बोलेंगे एग्रीकल्चरल स्टैटिस्टिक्स, जिसमें हम बात करने वाले हैं top five India's export destination of wheat. तो देखेंगे कि भारत किन किन देशों को सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, जो कि डेटा है 2019-20 का रिसेंट डेटा है, एपीडा से लिया गया है। तो जानेंगे इसके बारे में डिटेल में। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे तो यहाँ पर एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर ने फार्मर लीडर को इनवाइट किया था आज के लिए, क्योंकि आपको पता होगा 3 दिसंबर को ये मीटिंग शेड्यूल थी, लेकिन कोल्ड कोविड को देखते हुए और फार्मर के विरोध प्रदर्शन को देखते हुए इस मीटिंग को बोल सकते हो प्रीपोन्ड किया गया है, जो कि 3 तारीख से हटके आज के दिन ये मीटिंग हुई है। तो डिटेल में जान लेते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर है agriculture minister Narendra Singh Tomar has invited leaders of farmer union protesting the 3 central farm reforms law for talk on Tuesday, sorry today instead of December 3। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि नरेंद्र सिंह तोमर जो कि एग्रीकल्चर यूनियन मिनिस्टर हैं, उन्होंने यहाँ पर इनवाइट किया था फार्मर यूनियन लीडर्स को जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं 3 कृषि बिल जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने पारित किए हैं उनके खिलाफ। तो यहाँ पर 3 दिसंबर की जगह आज के दिन, मतलब ट्यूसडे को, मंगलवार के दिन यहाँ पर ये मीटिंग हुई है। अभी हम ये भी आपको बताएंगे कि रिजल्ट में क्या मिला इस मीटिंग के में, तो जुड़े रहिए। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हजारों जो फार्मर्स थे वो यहाँ पर दिल्ली के अलग-अलग स्थानों पे, ठीक है, अगर हम बोलें तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि जो दिल्ली के अलग-अलग स्थान है वहाँ पर किसानों ने प्रोटेस्ट किया है इन कृषि बिल्स के खिलाफ। और यहाँ पर बोला जा रहा है keeping in view the cold and COVID nineteen we have invited leaders of farmer union for discussion much before the scheduled December 3 meeting, जो कि तोमर जी ने यहाँ पर बोला है। तो उनका कहना है कि ठंड और कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए हमने निर्धारित 3 दिसंबर की बैठक से पहले किसान यूनियन के नेताओं को चर्चा के लिए आमंत्रित किया है, जो कि आज के दिन की बात हो रही है, ठीक है।
तो यहाँ पर अगर बोलेंगे तो earlier in the day Union Home Minister Amit Shah held a second round of discussion with Tomar and other BJP leaders on the issue. तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक दिन पहले, ठीक है, तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि आज से एक दिन पहले मतलब कल के दिन हमारे union home minister Amit Shah ji ने डिस्कशन किया है इस इशू पे, जो कि बहुत बड़ा इशू बन चुका है, तोमर जी के साथ और कुछ बीजेपी लीडर्स के साथ। उसके बाद आज ये मीटिंग हुई है जो कि नरेंद्र सिंह तोमर और यहाँ पर अगर हम बोलेंगे तो पीयूष गोयल जी यहाँ पर शामिल थे इस मीटिंग में, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर संडे को फार्मर्स ने बोला था कि has demanded an unconditional meeting with the government in connection with the three agriculture law passed by the center. तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो केंद्र सरकार ने मंगलवार को किसान संगठनों के साथ बैठक के दौरान उनकी समस्याओं के निपटारे के लिए एक समिति गठन करने का प्रस्ताव रखा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पर बात क्या आती है कि पहले किसानों ने बोला कि हमको एक अनकंडीशनल मीटिंग की चाहिए, ठीक है, मतलब है उन्होंने डिमांड की कि यहाँ पर बिना शर्त एक मीटिंग होनी चाहिए। कहने का मतलब है कि रविवार को किसानों ने केंद्र द्वारा पारित तीन कृषि कानूनों से संबंध में सरकार से बिना शर्त बैठक की मांग की थी, ठीक है। उसके रिजल्ट में आज के दिन आ, बोल सकते हो नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों को बुलाया मीटिंग में, और मीटिंग में रिजल्ट क्या निकला वही बात अभी मैं आपको बताने वाला हूं जस्ट। तो यहाँ पर ये मीटिंग हुई है आज तीन बजे विज्ञान भवन, जो कि नेशनल कैपिटल दिल्ली में सिचुएटेड है, तो यहाँ पर ये मीटिंग हुई है। अब यहाँ पर रिजल्ट क्या है, तो सरकार ने क्या बोला है, उन्होंने बोला है कि इन समस्याओं के निपटारे के लिए एक समिति गठन करने का प्रस्ताव रखा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने बोला है कि हम एक समिति बनाएंगे जो आपकी समस्याओं का निपटारा करेगी, ठीक है। ये उनकी तरफ से एक सॉल्यूशन आया इस वार्ता में, इस मीटिंग में। लेकिन अब यहाँ पर बात आती है किसानों ने क्या कहा है, तो हालांकि किसान संगठन कृषि कानूनों को खत्म करने की अपनी मांग पर कायम रहे और सरकार के प्रस्ताव को ठुकरा दिया। तो जो सरकार ने प्रस्ताव रखा था कि हम आपके लिए एक समिति गठित करेंगे जो आपकी समस्याओं का निपटारा करेगी, उसको सॉल्यूशन करेगी आपकी प्रॉब्लम्स का, तो उस डिसीजन को, उस प्रस्ताव को, प्रपोजल को किसान यूनियन ने ठुकरा दिया है। वो आज भी और अभी भी इन कृषि कानूनों को ख़त्म करने की अपनी मांग पर कायम है। तो कहने का मतलब है कि जो मीटिंग हुई है उसका कोई भी रिजल्ट या बोल सकते हो निष्कर्ष नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा कि हम आपके लिए समिति बनाएंगे, एक समिति गठित करेंगे, लेकिन यहाँ पर किसान यूनियन कह रही है कि हमको समिति नहीं चाहिए, हमको चाहिए कि ये जो कृषि बिल हैं, जो काले कृषि बिल हैं जिनको गवर्नमेंट जिसने सितंबर में इसको पारित किया था, ये जो काले कृषि कानून है इनको ख़त्म किया जाए, ये किसानों की तरफ से बात आई है, ठीक है। तो रिजल्ट यहाँ पे कोई नहीं निकला है। अब कौन-कौन से बिल हैं थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। The farmer produce trade and commerce act 2020, दूसरा बिल है the farmer agreement of price assurance and farm service bill 2020 और थर्ड बिल है the essential commodity amendment act 2020। इनके बारे में कल की वीडियो मैंने आपको डिटेल बताया कि ये बिल क्यों आ रहे हैं, इन बिल का उद्देश्य क्या है और इन बिल का विरोध क्यों किया जा रहा है। सारी इन्फॉर्मेशन हमने कल की वीडियो में 9 बजे वाली जो आती है उसी में आपको दी है, तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं। तो यहाँ तक आपको इतना समझना है कि आज जो मीटिंग हुई जो कि 3 दिसंबर को होनी थी, लेकिन आज हुई 3 बजे विज्ञान भवन दिल्ली में, उसका जो रिजल्ट है वो कुछ भी नहीं निकला है, निष्कर्ष यहाँ पर कुछ भी नहीं आया है इस वार्तालाप का। अब फ्यूचर में देखते हैं आने वाले समय में क्या होता है, लेकिन अभी तक आपको इतना समझना है, ठीक है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको current affairs समझ में आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपकी वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का, तो वीडियो को लाइक करो और इस वीडियो को सभी ग्रुप में शेयर करो। आगे बात कर लेते हैं तो top five India's export destination of wheat जो कि 2019-20 के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो जो रिसेंट अभी जो ईयर गया है या 19-20 की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर top five India's export destination की बात करेंगे वीट के मामले में। तो देखेंगे कि भारत किन किन देशों को गेहूं निर्यात करता है, ठीक है, और यहाँ पर टॉप कंट्री कौन सा है जहाँ पर इंडिया सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है अपने ओवरऑल एक्सपोर्ट का, ठीक है। तो डिटेल जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर तो देख पा रहे होंगे, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इंडिया जो एक्सपोर्ट करता है वीट को वो सबसे ज़्यादा करता है नेपाल को 72%, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर वन कंट्री है जो कि इंडियाज़ एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है वीट का। नेपाल को सबसे ज़्यादा यहाँ पर वीट एक्सपोर्ट किया जाता है भारत से। ओवरऑल एक्सपोर्ट का 72% वीट केवल और केवल नेपाल को एक्सपोर्ट किया जाता है। सेकंड बात करेंगे तो यहाँ पर है बांग्लादेश, तो यहाँ पर 15%, ठीक है, 15% जो गेहूं है वो ओवरऑल का 50% यहाँ पे बांग्लादेश को एक्सपोर्ट किया जाता है। थर्ड पे आपका यूनाइटेड अरब अमीरात जो कि यहाँ पर 5% है, ठीक है, और उसके बाद रिमेनिंग फोर्थ नंबर पे सोमालिया है और फिफ्थ पे आपका कोरिया है। तो ये टोटल 5 कंट्रीज़ हैं जिनको इंडिया एक्सपोर्ट करता है और सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, ये यहाँ पे बात की गई है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको टॉप 3 तो याद रखने ही है, पहला नेपाल, दूसरा बांग्लादेश और तीसरा यूनाइटेड अरब अमीरात। इसका जो सोर्स है वो है APEDA, agricultural and process food product export development authority. यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो वैल्यू परसेंट और शेयर की बात कर लेते हैं। तो नेपाल जो है, नेपाल को यहाँ पर लगभग thirty one thousand six hundred forty two point seven eight lakh रुपए का यहाँ पे क्या दिया जाता है, यहाँ पर एक्सपोर्ट किया जाता है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये 44.49% का ग्रोथ है प्रीवियस ईयर से अगर हम कंपेयर करेंगे। बांग्लादेश की बात करेंगे तो ये सेकंड नंबर पे आता है इंडिया के वीट एक्सपोर्ट के मामले में, जो कि दूसरे नंबर पर है। यहाँ पर भी अबाउट 6,331 लाख रुपीस का एक्सपोर्ट किया जाता है, जो कि 9% लगभग ज़्यादा है पिछले प्रीवियस ईयर से। यूनाइटेड अरब अमीरात की बात करेंगे तो ये 3.14% ज़्यादा ग्रोथ है इस बार देखी गई है इस साल, मतलब 2019-20 में 2018-19 से कंपेयर करा जा रहा है। उसके बाद सोमालिया और उसके बाद कोरिया। तो आपको याद रखना है, यहाँ पर आपको बस जो पेपर में आएगा वो यहाँ पर आएगा कि नंबर वन पर कौन है, नंबर टू पर कौन है, नंबर थ्री पर कौन है। तो ये यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये यहाँ पे आपको बता दिए गए हैं कि नेपाल, बांग्लादेश और यूनाइटेड अरब अमीरात, जो कि लगभग 90% से ज़्यादा बोल सकते हो ओवरऑल एक्सपोर्ट का करते हैं, इन तीन कंट्रीज़ में ही एक्सपोर्ट होता है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ से ये सेक्शन कंप्लीट हो गया। कल की वीडियो जो आ चुकी है उसमें हमने डिस्कस किया था फ्लोरिकल्चर का डेटा, ठीक है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप कल की वीडियो देख सकते हैं, 30 नवंबर का जो करंट अफेयर वाला सीरीज है उसी में आपको मिल जाएगा। फ्लोरिकल्चर कंप्लीट हो गया है, आज हमने कंप्लीट किया है वीट। तो ऐसे ही हम सभी क्रॉप, वेजिटेबल सभी को यहाँ पर डिस्कस करेंगे डेली। तो आप डेली आए करिए 9 बजे, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन रहता है आप लोगों के लिए यहाँ पर करंट अफेयर सेशन। उसके साथ साथ जो एग्रीकल्चर स्टैटिस्टिक्स है उसको भी हमने यहाँ पर डिस्कस करना स्टार्ट कर दिया है, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और कोई सजेशन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको करंट अफेयर समझ में आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से लाइक कर दो, क्योंकि आज का टारगेट है वो है 300 लाइक का, और ये फुलफिल हो सकता है केवल और केवल आपके सपोर्ट से। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। अब चलते हैं आज के प्यारे से क्वेश्चन की तरफ, लेकिन उससे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था the world's largest fish market is, तो आंसर है टोयोसु मार्केट, जो कि टोक्यो जापान में स्थित है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। प्रेजेंट में जापान के टोक्यो में ये मार्केट है जो कि वर्ल्ड लार्जेस्ट फिश मार्केट है। सभी स्टूडेंट ने सही आंसर किया इस क्वेश्चन का। अब आपको जल्दी से आंसर करना है बिना गूगल के, आपको गूगल नहीं करना है, आपको आंसर देना है। Mega food park scheme M F P S was launched in year, तो आपको बताना है किस वर्ष mega food park scheme launch की गई थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। उम्मीद करते हैं आपको आंसर आता होगा, तो जल्दी से टाइप कीजिए आंसर और भेज दीजिए हमारे चैनल पर। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करते हैं सेशन पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। तो वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।